हेलो एवरिवन होली का त्योहर आई रहा है और होली के मोके पर जोज जोश में हम होली खेल तो लेती हैं बड़ बाद में इतनी तक आउट हो आती है कि पूछो हीमत और हमारी एनरजी सारी ऐसे लगती है कि वेस्टी हो गई है और इसी एनरजी को वापिस लाने के लिए कुल कुल थंडाई मिल जाए तो कहना ही क्या तो चलिए फड़ा फच से बता रेती हो आपको थंडाई की रेसिपी तो यहां पर थंडाई बनाने के लिए जो भी मैंने ड्राइफ फ्रूट्स लिए हैं वो मैं आपको बता देती हूं और यहां पर दो गिलास में बना रही है थं और साथ में डाले हैं रोस बैटल्स फ्रेश है यह और इनको हम सोक करने के लिए रख देंगे पांस से छे घंटे के लिए और यहां पर मैं इनको रख रही हूं फ्रीज में क्योंकि अब थोड़ा सा गरम मोसम हो चुका है तो इने आप रख दें फ्रीज में तांकि यह जो केसर ताकि जो केसर है वो अपना अच्छा सा कलर छोड़ जाए और हमाई ठंडाई में फ्लेवर भी दे और कलर भी अच्छा है हमाई ठंडाई का तो केसर डाल दिया है मैंने इसे भी हम रख देंगे फ्रीज में और यहां पर मैंने लिए हैं कुछ ड्राइ मसाले जैसे कि थोड़ा सा सोफ, इलाइची, डालचीनी का छोटा सा तुकड़ा और काली मिर्च तो इसे भी हम थंडाई में यूज़ करने वाले हैं तो यह देखिए पांच से छे घंटे हो चुके हैं हमारे ड्राइ फूट्स जो हैं इसके अंदर बहुत सोफ्ट हो चुके हैं और यह देखिए केसर भी अपना कलर कितना प्यारा सा छोड़ चुका है और अब हम क्या करेंगे सबसे पहले हम यह जो ड्राइ मसाले हैं इनको हम ग्राइंड करेंगे तो यह देखिए ग्राइंड कर लिए हैं अब हम इनको चान लेते हैं ताकि जो हमारी जो इलाइज जी का छिलका बगएरा है वो हमारे मूँ में ना आए तो चान लें यहाँप इसे तो यह देखिए, यहाँ पर मैंने इसे अच्छे से चान लिया है, और जो यह बचा हुआ है, आप इसे फैंके नहीं, आप इसे चाय में यूज़ कर सकते हैं, और अब हमारे जो यह ड्राइ फ्रूट्स भीगे हुएं पानी में, इनको भी हम चान लेते हैं, और चानने के बाद इन्हें भी हम ग्राइंड करेंगे, बहुत स्मूध सा पेस्ट बनाएंगे हम इनका, तो थोड़ा सा दूध डाल रही हूँ मैं इसका पेस्ट बनाने के लिए, पहले मैं थोड़ा सा डालूंगी, अगर जरूरत पड़ी, अगर स्मूध पेस्ट नहीं बना तो थोड़ा सा दूध और डालेंगे हम, तो ये देखिए थोड़ा सा दूद में इसके अंदर ओर डालूंगे और हम अच्छे से इसका स्मूथ पेस्ट बनाएंगे ताकि कुछ भी हमारे दांतों में ना आए और ये एकदम स्मूथ पेस्ट बन जाए तो ये देखिए एकदम स्मूथ पेस्ट तयार हो चुका है हमार और वो मैंने मसाले का जो ग्राइंडर होता है उसमें बनाया था उसमें अच्छे से आपका पेस्ट तयार हो जाएगा अब मैं इसे दूसरे जार में कनवर्ट कर लूँगी तो यह जो हमारा तयार किया हुआ है पेस्ट वो इसके अंदर डाल दे और यहाँ पर डाल दिया है मैंने दो ग्लास दूद साथ में और साथ में डाल दे हमारा जो केसर में घुला हुआ दूद है और चार चमच मैंने आपर चीनी डाल दी है और थोड़ा सा डला है मैंने आपर केसर और यह हमारा जो ड्राए मसाले है इलाइची, डालचीनी, सोंफ, काली मिर्च, ये भी हम डाल देंगे और इसे अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे और कूल-कूल हमारी थंडाई तयार हो चुकी है और इसे कूल-कूल और बनाने के लिए हम इसके अंदर डालेंगे आइस क्यूब्स बहुत ही मज़ेदार बनती है, गर्मियों में आप इसे पीते भी रहे अच्छी भी होती है ये पीनी तो ये देखिए, मज़ेदार सी हमारी थंडाई बनकर तयार है तो आप भी जुरूर बनाईए गाईस होली पर ये थंडाई और खूली के बाद एंज्डाई कीजिए इस थंडाई को बहुती मज़ेदार सी यमी सी थंडाई बन जाएगी ये बच्चे बड़े सभी पी सकते हैं और गानिश करें कुछ ड्राइफ फ्रूट्स के साथ मैंने याँ पर डाला है पिस्ता और साथ में मैंने डाला है यहाँ पर थोड़ा सा केसर और रोस बैटल से इसे गानिश कर दें तो कैसी लगी वीडियो जरूर बताना लाइक शियर सब्सक्राइब किये भी ना मत जाना मिलती हूँ आपको नई रेसिपी के साथ तब तक के लिए बवाए हैपी होली टू ओल ओफ यू आपके जीवन में खुशियों के रंग भजाएं यहीं मेरी कामना है तो मिलती हूँ आपको नई रेसिपी के साथ हैपी होली